हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Sikshya Sarathi में। आज मैं डीईसी रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन लेके आप सबके सामने आई हूँ। डीईसी प्रोग्राम जो है diploma in early childhood care and education, वो एक बहुत ही पॉपुलर प्रोग्राम है यूनिवर्सिटी का और पिछले कुछ सालों में उसमें बहुत लोगों ने एडमिशन लिया है, एनरोलमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ा है, ठीक है। और चूँकि प्रोग्राम में एनरोलमेंट बढ़ा है, बहुत लोगों ने एडमिशन लिया है, उसी हिसाब से प्रोग्राम को कैसे चलाया जाए, प्रोग्राम के असाइनमेंट्स और प्रोजेक्ट्स की कैसे मार्किंग की जाए, उसके ऊपर भी बार बार चेंजेस होते रहे हैं, ठीक है। इसी बीच क्या हुआ, लॉकडाउन भी आ गया। उसके बावजूद भी, लॉकडाउन के बावजूद भी पिछले तीन सालों में बहुत ही ज़्यादा लोगों ने एडमिशन लिया इस प्रोग्राम में। इसीलिए IGNOU क्या कर रहा है, वो अपने Project Work गाइडलाइन को बार बार मॉडिफाई कर रहा है ताकि स्टूडेंट्स अपना Project Work अच्छे से कंप्लीट कर सके। लास्ट टू इयर्स में बहुत सारे चैलेंजेस आए IGNOU के सामने। उन, उनको ये भी देखना था कि जो कैंडिडेट्स अपना Project Work कर रहे हैं उसको वो मेंटेन करके रखे, ठीक है। इसके लिए ही अभी फ़िलहाल लास्ट मंथ में जो है एक मीटिंग हुई है जिसमें जो डायरेक्टर हैं school and programme coordinator IGNOU के और जो डायरेक्टर आरएसडी हैं, उन दोनों के बीच में उनके साथ मीटिंग हुई, कुछ और स्टाफ के साथ मीटिंग हुई है। उसमें उन्होंने डिस्कस किया कि जो है किस तरह से प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया जाए ताकि और बेहतर ये प्रोग्राम हो सके, ठीक है। इसके लिए जो मीटिंग में क्या बातें डिसाइड हुई कि लॉकडाउन के समय तो ये गाइडलाइंस दिया गया था आपको कि आप जो हैं अब चूँकि आप अभी नर्सरी स्कूल्स खुले नहीं हैं तो आप अपने घर के किसी बच्चे के साथ या अपने पड़ोस के किसी बच्चे के साथ आप एक्टिविटीज़ कराएँगे और उसकी प्रोजेक्ट आप लिख के भेजेंगे। अगर आप किसी बच्चे के साथ नहीं करा सकते तो आप मॉक सेशन करेंगे, उसके आप रिपोर्ट्स लिखेंगे, ठीक है। तो पहले सोचा जा रहा था कि लॉकडाउन सिचुएशन टेम्प्रेरी है, इसलिए स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट्स को ये सब कुछ बताया गया था कि आप ऐसा करिए जब तक कि प्री स्कूल खुलते नहीं हैं। पर चूँकि बहुत कैंडिडेट्स ने एडमिशन लिया है और अभी जो है स्कूल का खुलने का चांसेस भी कम लग रहा है, तो इसी बीच जितने भी कैंडिडेट्स ने Project Work भेजा उनमें बहुत सारा कॉपीड Project Work था जो एक दूसरे से उन्होंने कॉपी किया था। यह देखकर जो कोऑर्डिनेटर्स हैं उन वो उनको यह एहसास हो रहा है कि जो ये डिप्लोमा कोर्स की जो ऑथेंटिसिटी है, ट्रुथनेस है, वो बहुत ही ख़तरे में है। हाँ, और जिसके कारण इतने सालों से जो उन्होंने रेपुटेशन बना के रखा है IGNOU यूनिवर्सिटी का, वो ख़तरे में आ सकता है। इसीलिए जो है क्वालिटी Project Work को मेंटेन करने के लिए ये जो डायरेक्टर हैं स्कूल एंड प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर के डायरेक्टर जो हैं और डायरेक्टर आर एस टी जो हैं, उन सबके साथ अच्छे से डिस्कशन हुआ है और उन्होंने सोचा, उन्होंने नए स्ट्रैटेजीज बनाए हैं दोनों समय के लिए, जब लॉकडाउन खुल जाएगा और प्री स्कूल खुल जाएँगे तब के लिए, या फिर जब लॉकडाउन रहेगा उस समय के लिए भी, कि किस तरीके से जो है Project Work की सच्चाई, ट्रूथनेस मेंटेन हो और जिस ऑब्जेक्टिव, जिस एम को लेके ये प्रोग्राम बनाया गया है वह एम कंप्लीट हो कि स्टूडेंट जो कैंडिडेट समझें कि ये प्रोग्राम जो है वह उनको क्या सिखाना चाहता है, Project Work क्यों करना ज़रूरी है, कैसे करना ज़रूरी है। हाँ, इसके लिए जो है मीटिंग हुई थी। मीटिंग में यह डिसाइड किया गया कि जो है चूँकि बहुत ही पुअर क्वालिटी प्रोजेक्ट फाइल्स आ रहे हैं, इसीलिए जो रीजनल सेंटर जितने भी हैं उनकी तरफ से दस अप्रूव्ड काउंसलिंग सेशन कराए जाएँगे। मतलब टेन ऑनलाइन क्लासेस होगा रीजनल सेंटर की तरफ से Project Work के ऊपर सिर्फ दस क्लासेस होंगे। उस दस सेशन में पूरा right start of the program से लेके पूरा एंड तक जो है ये सब कुछ समझाया जाएगा कि किस तरीके से आपको Project Work करना है। यह पहले भी था, ये प्रोविज़न पहले भी था, भले ही उसको नहीं की माना जा रहा था, पर अब इसे किया जाएगा। अच्छा, अब है कि ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी लाने में evaluation methodology of Project Work में कि जो है जो उसका चेकिंग प्रोसेस है वो बहुत अच्छे तरीके से हो, सही तरीके से हो, इसलिए IGNOU ने ये डिसाइड किया है कि वो एक ऑनलाइन पोर्टल बनाएँगे, एक और लिंक क्रिएट किया जाएगा IGNOU वेबसाइट में ही, जहाँ पे कि स्टूडेंट्स अपने वीडियोस डालेंगे। वीडियोस का मतलब है कि आप जो प्रोजेक्ट लिख रहे हैं वो प्रोजेक्ट के साथ आप जिस बच्चे के साथ वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं वो सारी एक्टिविटीज़ कराते हुए आप एक वीडियो बनाएँगे और जब आप अपने प्रोजेक्ट की हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी जो भी भेजेंगे IGNOU को, साथ ही साथ जो है आपको एक अपना ये वीडियो भी उस लिंक में अपलोड करना होगा। ठीक है, अगर आप ऑनलाइन अपना प्रोजेक्ट भेज रहे हैं तो साथ में वीडियो भी आपको लिंक करना होगा। इससे क्या होगा कि जो है ये जो कैंडिडेट्स के बीच में लालच होता है कि नहीं हम एक दूसरे की कॉपी कर लेंगे, ये कॉपी करने की उनकी टेंडेंसी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, तो जो है अब लॉकडाउन सिचुएशन में स्टूडेंट्स को बहुत दिक्कत ये भी एक आ रही थी गाइड ढूँढने में। ठीक है, तो अब जबकि एक पोर्टल बन जाएगा तो गाइड का रोल पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, गाइड का रोल क्या था कि वह देखते थे कि बच्चे ने, कैंडिडेट ने एक्चुअली कंडक्ट किया है कि नहीं, और वह उसको मार्क्स देते थे। ठीक है, तो कई बार जो है गाइड सही है कि नहीं, गाइड जैसा IGNOU ने कहा है वो गाइड है कि नहीं, और बच्चे ने, कैंडिडेट ने सच में सही प्रोजेक्ट किया है कि नहीं, ये सब ठीक तरीके से जान नहीं पा रहे थे क्योंकि बहुत सारे कॉपीड प्रोजेक्ट्स आ रहा था। इसीलिए जो है गाइड का रोल को पूरी तरह से हटा दिया गया है। अब क्या था, पहले सेवेंटी थर्टी रेशियो था ना, गाइड जो है वो टोटल मार्क्स का सेवेंटी परसेंट मार्क्स यहाँ से भेजेंगे और IGNOU सेंटर जाके IGNOU के आपके IGNOU हेड ऑफिस जाके वहाँ पे आपको थर्टी परसेंट मार्क्स IGNOU के एग्जामिनर दे रहे थे। अब जो है मार्किंग स्कीम चेंज कर दिया गया है, अब वह हंड्रेड परसेंट सेंट्रलाइज्ड एवोल्यूशन रहेगा। अब कोई रोल नहीं रहेगा गाइड का मार्क्स देने में। पोर्टल क्रिएट होगा जहाँ पे स्टूडेंट्स अपने वीडियो डालेंगे, अपने ऑनलाइन प्रोजेक्ट्स डालेंगे, तो जो IGNOU के एग्जामिनर है वो टोटली वो प्रोजेक्ट को देखेंगे, उसका वीडियो, और उसके साथ वो ही मार्क्स करेंगे। हंड्रेड परसेंट मार्क्स उनके तरफ से ही दिया जाएगा, आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट, उसमें गाइड का मार्क्स कहीं भी नहीं रहेगा। ये इसलिए किया जा रहा है ताकि जो है ताकि जो है IGNOU के Project Work को सिंपल कर दिया जाए और जो है उसका मार्किंग स्कीम भी आसान कर दिया जाए, सही तरीके से उसका एवेल्यूएशन हो, सच्चाई के साथ पूरे सही तरीके से उसका एवेल्यूएशन हो। ठीक है, तो इस तरह जो डिले हो रहा था Project Work में, चूँकि चेकिंग में डिले लग रहा था, ठीक है, Project Work टाइम पे इवेलुएट नहीं हो पा रहा था, गाइड नहीं मिल पा रहे थे, वो सब प्रॉब्लम क्लियर ठीक हो जाएगा। इसके साथ ही जब नर्सरी स्कूल खुल जाएँगे तब क्या है कि कैंडिडेट उस समय भी जो एक्टिविटीज़ कराएँगे फेस टू फेस स्टूडेंट्स के साथ कराएँगे, जब स्कूल्स खुल जाएँगे उस समय भी वो लोग उसका भी एक वीडियो बनाएँगे और साथ ही साथ उसमें जो गाइड उनके प्रोजेक्ट को चेक कर रहा होगा, उसमें तो एक गाइड होगा ना स्कूल के टीचर, तो उनके प्रोजेक्ट पे नज़र रखे होंगे कि प्रोजेक्ट उन्होंने ठीक बना रहे हैं कि नहीं, वह उनको जो सजेशन देगा। तो अब वो गाइड, अब आपके स्टडी सेंटर की बात आ जा सकती है। आपके स्टडी सेंटर के जो कोऑर्डिनेटर हैं या रीजनल डायरेक्टर हैं वो क्या करेंगे, वो आपके प्रोजेक्ट मैनुअल में एनेक्सचर फाइव और एनेक्सचर सिक्स दिया गया है, हाँ, उसके थ्रू वह देखेंगे कि आपने अपने प्रोजेक्ट में जो नर्सरी स्कूल बताया है जहाँ आप कर रहे हैं वह सही है कि नहीं, इस प्रोजेक्ट के लिए वह संतोषजनक है कि नहीं। साथ ही साथ आपने जो गाइड या जिस नर्सरी टीचर से आप अपने प्रोजेक्ट को चेक करवा रहे हैं वहाँ पे स्कूल में, वो नर्सरी टीचर के सर्टिफिकेट सही है कि नहीं, डिग्री सही है कि नहीं, जिस तरह से IGNOU ने मांगा है। ठीक है, ये सारी चीज़ों की चेकिंग की जिम्मेदारी किस पे रहेगी, आपके अपने स्टडी सेंटर के कोऑर्डिनेटर पे रहेगी। ठीक है, ये सबसे जो है आपका गाइड ऑथेंटिक रहेगा, आपका प्रोजेक्ट ऑथेंटिक रहेगा, आपका स्कूल ऑथेंटिक रहेगा, सब सही सही रहेगा अकॉर्डिंग टू IGNOU गाइडलाइंस के हिसाब से। ये सब की सारे जो है आपके कोऑर्डिनेटर के थ्रू ये सब चेकिंग होगी और फिर डायरेक्ट आप अपना प्रोजेक्ट अपलोड कर देंगे अलॉन्ग विथ वीडियो, और हंड्रेड परसेंट चेकिंग तो वहीं पे होगी। IGNOU के मेन सेंटर में आपके वीडियो की वीडियो देख के वो लोग आपके Project Work की हंड्रेड परसेंट चेकिंग वहीं पे करेंगे। तो इस तरह आपका जो है डिले जो हो रहा था प्रोजेक्ट में वो मुश्किल, वो डिले नहीं होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी थे कैंडिडेट्स जो कह रहे थे कि नहीं हम लोगों ने तो प्रोजेक्ट अपने से बनाया है, हम लोग हायर डिग्री पहले से लिए हुए हैं, हमने बीएड भी कर रखा है, अब अगर हम डीईसी का प्रोजेक्ट अपने से बना के अपलोड भी कर रहे हैं तो भी IGNOU वह रिजेक्ट कर दे रहा है कि नहीं आपने चीट किया है, किसी से चीट करके बनाया है, कॉपी किया है। तो उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब चूँकि वो साथ में अपना वीडियो भी अपलोड करेंगे तो ये तो पूरी तरह से पता ही चल जाएगा कि सच में उन्होंने ये प्रोजेक्ट बनाया है कि नहीं बनाया है। तो I think कि ये प्रोविजंस आने के बाद जो है बहुत ही आसान हो जाएगा स्टूडेंट्स के लिए और फटाफट जो है आपका Project Work का मार्क्स आपको मिलता जाएगा। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत काम आएगा और आप लोग इस इन्फॉर्मेशन का पूरा फ़ायदा उठाएँ। Thank you.